तो आज हम बात करने वाले हैं ऋतिक रोशन की fighter मूवी के बारे में और क्या ये फिल्म हिट हुई है या फिर फ्लॉप, चलिए आज जान ही लेते हैं। और fighter मूवी का कुछ नेगेटिव और पॉजिटिव चीजों के बारे में भी बात करने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। ऋतिक रोशन की मच अवेटेड फिल्म fighter, इस मूवी में बेहतरीन एक्टर को कास्ट किया गया था और सबने बहुत अच्छा काम भी किया था। इस फिल्म के मेकर्स ने सीजीआई और वीएफएक्स में बहुत अच्छी तरीके से ध्यान दिया था और एक्शन तो भर भर के दिखाया गया है, एकदम पठान और वॉर मूवी जैसा, क्योंकि इस फिल्म को पठान, बैंग बैंग और वॉर मूवी बनाने वाले डायरेक्टर सिद्धार्थ आनंद ने ही डायरेक्ट किया है। अब बात करते हैं इस फिल्म के स्टोरी के बारे में, जो है पुलवामा अटैक। और आप लोगों ने भी पुलवामा अटैक के बारे में सुना ही होगा, जो कि एक सच्ची घटना पर आधारित है और ये स्टोरी को काफी लोगों ने पसंद नहीं किया है। पठान फिल्म के लिए शाहरुख खान ने इंटरनेशनल प्रमोशन किया था, जैसे कि बुर्ज खलीफा पर पठान का ट्रेलर दिखाया गया था, और ऋतिक रोशन ने कोई इंटरनेशनल प्रमोशन नहीं किया था। अगर fighter का प्रमोशन अच्छे से हो पाता तो ज्यादा ऑडियंस को पता चलता और बहुत लोग मूवी देखने जाते भी, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। और इस फिल्म में एक चीज मुझे पसंद नहीं आया, जो कि है विलन। और आप लोग ही सोच के देखो, इस टाइम में हीरो से ज्यादा विलन का ज्यादा क्रेज चल रहा है और ऋषभ सोनी को तो कोई जानता भी नहीं, और वो भी विलन के रूप में। अगर इस फिल्म में साउथ के कोई बड़े एक्टर विलन के लिए कास्ट करते तो पक्का ये फिल्म 800 करोड़ कमा ही लेती। आप जॉन अब्राहम को ही देख लो या फिर संजय दत्त को, यह सब विलन के रोल में परफेक्ट है। वैसे इस मूवी में विलन के रोल में किसको कास्ट करना चाहिए था, कमेंट में जरूर बताना। इस फिल्म का बजट करीब 250 करोड़ का है और इस फिल्म ने total world wide box office collection तीन करोड़ का कमाई किया है। मतलब ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई है। अगर आप लोगों ने इस फिल्म को नहीं देखा तो ये फिल्म नेटफ्लिक्स पर अवेलेबल है, आप देख सकते हो। और इस मूवी को 6.5 की आईएमडीबी रेटिंग मिल चुकी है। आप लोग कमेंट में जरूर बताना इस मूवी को विलन के रोल में किसको कास्ट करना चाहिए था।